हे गाइस, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ aliv ladoo की रेसिपी। हलीम के लड्डू भी इसको बोल सकते हैं आप। इंग्लिश में ये जो सीड है इसको गार्डन क्रेस सीड बोला जाता है। तो यहाँ पर सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने दिए हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर नोट डाउन कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर दिखा देती हूँ कि ये दिखता कैसा है। ये अमेज़ोन से मैंने मंगवाया है, नमो ऑर्गेनिक brand का है, ऑर्गेनिक है। आप चाहें तो किसी भी brand का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने बस यहाँ पर आपको दिखाने के लिए ये ऐसे दिखाया है। और यहाँ पर थोड़ा सा पास से आपको दिखा रही हूँ ताकि आप पहचान सके कि हाँ यही alive होता है। तो इस तरीके से कुछ दिखता है। फ्लेक्स सीड से थोड़ा अलग है, ये फ्लेक्स सीड नहीं है, ये अलग होता है। और ये मैंने आधा कप लिया है। यहाँ पर जो पैकेट था वो 400 ग्राम था, उसमें से मैंने आधा कप निकाल कर लिया है। अब इस आधा कप को हमें भिगोना है, तो मैंने यहाँ पर एक कप कोकोनट वाटर में इसको भिगोया है। मैंने दो कोकोनट यहाँ पर छील कर कद्दूकस करके लिए हैं रेसिपी को बनाने के लिए। तो उन्हीं में से जो पानी निकला था ना, बस उसी वो पानी पूरा एक कप ही था, तो उस पूरे पानी में मैंने ये भिगो दिए हैं। आप चाहें तो नॉर्मल पानी में भिगो सकते हैं, फिर दूध में भी भिगो सकते हैं। तो बस इसको रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए ताकि अच्छे से फूल जाए। और तीन घंटे के बाद ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है, काफ़ी अच्छे से फूल गया है, मतलब जो एब्जॉर्ब कर लिया इसने पूरे वाटर को ना, कोकोनट वाटर को। तो यहाँ पर एक कढ़ाई रखी है मैंने, फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और इसमें दो चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी डालना बिल्कुल ज़रूरी है, घी ज़रूर डालिएगा, तभी ये अच्छे से डाइजेस्ट होते हैं। तो जो फूले हुए जो बीज थे ना, वो अभी हम इसमें डाल देंगे, मिला देंगे अच्छे से इस तरीके से। इस पूरी रेसिपी को बनाते हुए फ्लेम आपको एकदम लो रखनी है, इस बात का आप ध्यान रखें। तो यहाँ पर कोकोनट मैं डाल रही हूँ, तो ये फ्रेश कोकोनट है। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप डाला है, मतलब एक नारियल यहाँ पर डाल दिया है। और ये डेढ़ कप गुड़ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ, मतलब वन एंड हाफ कप जो है गुड़ मैंने यहाँ पर डाल दिया है। फ्लेम अभी भी मैंने लो ही रखी है और लो फ्लेम रखते हुए सारी चीज़ों को अच्छे से एक साथ करके मिला लेंगे। तो चलिए इसको मिक्स करते करते आपको थोड़ी सी जानकारी इसके बारे में दे देती हूँ। ये जो alive होता है ना, ये फोलिक एसिड बहुत हाई होता है, इसमें आयरन बहुत हाई होता है और विटामिन सी और विटामिन ए और ई भी इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसीलिए मतलब बालों के लिए तो ये एकदम वरदान है। तो अगर आपको बालों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, हेयर फॉल हो रहा है, हेयर ग्रो नहीं हो रहे हैं, हेयर थिन हो रहे हैं, तो एक लड्डू आप एक दिन में ज़रूर खाइएगा, ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। तो ये जो स्टफ़ है बनकर तैयार हो गया है। अभी हमें क्या करना है, गैस को बंद कर देना है और इसको एकदम ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद हम इसमें ये किशमिश मैंने ऐड की है और किशमिश ऐड करने के बाद यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ बचा हुआ एक और कद्दूकस करा हुआ नारियल। तो टोटल हमने दो नारियल लिए थे, एक का जो डेढ़ कप था, एक में से जो निकला था कद्दूकस करके डेढ़ कप वो पहले डाल दिया था और डेढ़ कप बचा हुआ मैं अब डाल रही हूँ। आप चाहें तो सारा भी स्टार्टिंग में ही डाल सकते हैं, लेकिन मुझे कैसे मैंने बहुत बार ये लड्डू बनाए हैं और ये जो इसका बाद में हमने डाला है ना, इसका जो कच्चा कच्चा टेस्ट मुंह में आता है ना, freshness of raw coconut you can say, this taste amazing. तो मैं इसको बाद में ऐड करती हूँ और ये दिखने में भी थोड़ा अच्छा लगता है ऐसे, मतलब कोकोनट अलग से वाइट वाइट ऐसे दिखता है तो बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरीके से बस हम सारे लड्डू बना लेंगे और एक लड्डू एक दिन में ज़रूर खाइए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।